सिंपल सा आलू दम खाके बोर हो गया है तो एक बार दही आलू बनाईए बहुत टेस्टी लगती है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आलू को बॉयल करके 80% पकाई हूं और छिलका उतारके मैंने ले लिया है तो चलिए अब इसमें मसाला मिक्स करते हैं हल्दी पाउडर लाल मीच पाउडर और इसको अच्छे से चमस से मिक्स कर लूँगी उसके बाद एक कड़ाई में तेल गरम करने के लिए चड़ा दिया है मैंने और तेल जैसे ही गरम हो जाएगी आलू को डीप फ्राई करके निकाल लेंगे तो देखिए हम एक एक करके इसक होड़ा सा गोल्डेन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेंगे तीन चार मिनट हो गई है और मेरे आलू भी फ्राई हो गई है तो चलिए इसे प्लेट में निकाल लेते हैं उसी कड़ाई का तेल में मैं एड़ करूंगी एक चम्मत जीरा दो तेजपत्ता और थोड़े ख प्याज मीडियम फ्लेम में में 3-4 मिनट प्याज को भूनेंगे प्याज को चलाते लिए 3-4 मिनट भोगए है और प्याज भी थोड़ा साप की है और देखे थोड़ा ब्राउन कलर आ गये है तो अब मैं इसमें आड़ करूंगा चार हरी मिर्च और एक इंच ऑद्रक को मैं से दो मिनट भूनेंगे उसके बाद मैं आड़ करूँगी दो टमार्टर का प्यूरी टमार्टर को मैंने डाल दिया है अब मैं करूँगी एक चम.म.म. लद उच्द tells गउडर एक चैक चैक बबाघ के जीर पी चाड़ी таких इनी लाल मिर्च आधा चम्माच और कास्मीरी लाल मिर्च थोड़ा सा कलर के लिए तो चरी अब इसे चला लेते हैं तो दो-तीन मिनट चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे मसालो को और टमाटर को तो देखे टमाटर अच्छे से भून गई है तो इसमें मैं आड करूँगी दो कटी हुई हरी मिर्च मुझे तीखा पसंद है तो थोड़ा हरी मिर्च आड़ कर रही हूं आपको बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं तो देखिए अच्छे से मसाले भून गए हैं अब मैं इसमें आड़ करूंगी दो चम्मच दही और लगातार चलाते रहूंगी और इसका फ्लेम मैं एकदम लो कर दूंगी नहीं तो दही पर सकती है और ये दही को डालने के बाद लगातार चलाते रहना है जब तक अच्छे से मिक्स ना हो जाए और दो तीन मिनट इसको लगातार चलाते हुए भूनेंगे तो देखिए कितने और शब दही भी अच्छे से भून गई है तो अब मैं इसमें एड करूंगी पानी आप जितना ग्रेवी रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी आप एड कर लिजे मुझे थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए और राइस के साथ खाना है तो मैं थोड़ा ग्रेवी ज्यादा अब मैं इसमें एड करूंगी क्रस करके कस्तूरी मेथी और थोड़ा सा धनिया पत्ता और एक बार चला लेंगे तो थोड़ा सा मैं इसमें और पानी एड करूंगी और अच्छे से चला लूंगी देखिए बॉयल आ गई है तो अब मैं इसमें एड कर दूंगी आलू सारा आलू को मैंने एक-एक करके ढाल दूंगी तो देखिये मैंने सारा ओलू को डाल दिया है और गरम मशाला भी आउड कर दिया है और अच्छे से एक बाद चला लेंगे और तीन से चार मिनटके लिए इसको कुखोने देंगे तो देखिए तीन चार मिनाट हो गई है अब मैं धक्कन हटाती हूं तो देखिए दही आलू की दम बन गई है तो देखिए कितने अच्छे कलर आये हैं अब मैं इसमें थोड़ा धनिया पत्ता और एड़ कर देती हूं और ग्यास का फ्लेम बंद कर द तो कितने टेस्टी लग रहा है ना यह दही आलू के दम एक बार आप जरूर बनाएए फ्रेंड्स और अपने घर में में कोर्स में चाय चावल के साथ रोटी के साथ आप सब कीजिए यह रेशिपी अच्छा लगा तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब टू मैं चानल तंक जाओ ओंक लगा तो वाट है